नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज की कहानी बिहार की है। ये कहानी आपको सोचने और समझने पर मजबूर कर देगी। दो दो लाशें देखते ही पुलिस के होश उड़ गए। दोनों लाशें किसकी हैं? कौन है युवती? कौन है युवक? किसने की है इन दोनों की हत्याएं? दो दो हत्याएं नेपाल पुलिस के लिए चुनौती बन गईं। बोरी में छुपा था दो हत्याओं का राज। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे उम्मीद करते हैं आप वीडियो पूरा देखेंगे। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। नेपाल के चितवन क्षेत्र के नारायण घाट से गुजर रहे लोगों की नजर एक बोरी पर पड़ी। उस समय सुबह के साढ़े ग्यारह बजे का समय था। बोरी देखकर एक व्यक्ति ने उसे अपने कब्जे में ले लिया। उसने सोचा कि बोरी में कोई सामान होगा। लोगों में आपस में बहस होने लगी कि इस बोरी पर उनका भी अधिकार है। इसके बाद माल की उम्मीद में जैसे ही बोरी का मुंह खोला गया, सभी के पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। बोरी में कोई सामान नहीं, बल्कि एक तीस पच्चीस साल की महिला की लाश थी। यह देखकर वहां मौजूद सभी लोग घबरा गए। फिर एक युवक ने तुरंत चितवन थाने की पुलिस को इसकी सूचना दे दी। नेपाल पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर जांच शुरू की। पुलिस ने डॉग स्क्वाड भी बुला लिया। पुलिस सबूत जुटाने के प्रयास में थी। इसी बीच पुलिस को कुछ दूरी पर एक बोरी और मिली। उसे खोलकर देखा गया तो उस बोरी में भी एक बीस इक्कीस साल के युवक की लाश थी। दो दो लाशें देखते ही पुलिस के होश उड़ गए। दोनों लाशें किसकी हैं? कौन है युवती? कौन है युवक? किसने की है इन दोनों की हत्याएं? दो दो हत्याएं नेपाल पुलिस के लिए चुनौती बन गईं। शवों की शिनाख्त नहीं होने पर पुलिस ने आसपास के लोगों से पूछताछ शुरू की। पुलिस समझ गई कि इन दोनों लाशों का आपस में जरूर कोई न कोई संबंध है। यह घटना 22 नवंबर 2023 की थी। झोले में छिपा हत्याओं का रहस्य। नेपाल पुलिस ने दोनों शवों को अपने कब्जे में ले लिया। उस क्षेत्र में लगे सीसीटीवी कैमरों को खंगाला गया। एक फुटेज से पता चला कि एक व्यक्ति साइकिल पर रखकर दो बार में इन शवों को यहां फेंक गया था। शवों को फेंकने वाले का चेहरा कैमरे में धुंधला होने के कारण उसका पता नहीं चल सका। पहचान की गुंजाइश इतनी भर थी कि जांच पड़ताल के दौरान पुलिस को शवों से कुछ दूरी पर एक थैला मिला। उस थैले पर बिहार के मोतिहारी जिले के सुगौली की एक दुकान का पता लिखा हुआ था। नेपाल पुलिस ने अनुमान लगाया कि जरूर इन दोनों लाशों का संबंध भारत के बिहार राज्य के सुगौली से होगा। बताते चलें कि मोतिहारी बिहार राज्य के पूर्वी चंपारण का मुख्यालय है। बिहार की राजधानी पटना से 170 किलोमीटर दूर पूर्वी चंपारण नेपाल की सीमा पर बसा है। इसके बाद नेपाल पुलिस ने थाना सुगौली पहुंचकर वहां की पुलिस को दोनों लाशों के साथ ही मिले थैले के बारे में जानकारी दी।
दोनों लाशों के फोटो भी दिखाए। थाना सुगौली पुलिस को जैसे ही मृतकों के बारे में जानकारी मिली तो वह हतप्रभ रह गई, क्योंकि इन दोनों की पिछले 25 दिनों से तलाश कर रही थी। ये लाशें 21 वर्षीय ऋषभ निवासी फुलवरिया थाना सुगौली और 30 वर्षीय अस्मिता उर्फ संजू देवी निवासी सुगांवडीह थाना सुगौली की थीं। नेपाल पुलिस से पूरी दास्तान सुनने के बाद सुगौली थाने की पुलिस सक्रिय हो गई। एसपी कांतेश कुमार मिश्रा सुगौली के एसएचओ अमित कुमार सिंह ने पूरे घटनाक्रम की जानकारी अपने उच्चाधिकारियों को दी। इस पर एसपी कांतेश कुमार मिश्रा के निर्देश पर एएसपी सदर राज ने मामले को अपने हाथ में लेकर एसएचओ को आवश्यक कार्रवाई के आदेश दिए। इसके बाद सुगौली थाने के एसएचओ अमित कुमार सिंह ने इस संबंध में अपने थाने के रिकॉर्ड के पन्ने पलटने शुरू किए। उन्हें याद आया कि 30 अक्टूबर 2023 को एक रिपोर्ट दर्ज की गई थी। एसएचओ अमित कुमार सिंह यह रिपोर्ट फुलवरिया गांव के रहने वाले 22 वर्षीय रितेश शाह के लापता होने के संबंध में उसके पिता द्वारा दर्ज कराई गई थी। पुलिस रितेश के अपहरण के मामले को नहीं सुलझा पा रही थी। पुलिस ने काफी माथापच्ची की, लेकिन सुराग नहीं मिल रहा था। अब तक रितेश के अपहरण की गुत्थी अनसुलझी ही थी। पिता ने रिपोर्ट में आरोप लगाया था कि 23 अक्टूबर 2023 को उनका बेटा रितेश शाह नवमी मेला देखने गया था, लेकिन लौट कर नहीं आया। उसे रिश्तेदारियों व दोस्तों के यहां भी तलाश किया, लेकिन उसका कोई सुराग नहीं मिला। उन्हें शक है कि उनके बेटे रितेश का अपहरण उसके बचपन के दोस्त ऋषभ निवासी फुलवरिया ने अपनी प्रेमिका अस्मिता उर्फ संजू देवी के साथ मिलकर किया है। उन्होंने पुलिस को यह भी जानकारी दी कि रितेश के अवैध संबंध भी उस अस्मिता से थे। सुगौली थाना पुलिस को अब रितेश शाह के पिता पर ही शक होने लगा कि रितेश के अपहरण होने की रिपोर्ट दर्ज कराकर कहीं पिता उसका बचाव तो नहीं कर रहा। पुलिस को अब यह भी लगने लगा कि कहीं आशिकी के चक्कर में रितेश और उसके घर वालों ने ही नेपाल ले जाकर ऋषभ और अस्मिता की हत्या तो नहीं कर दी और रितेश के अपहरण की मनगढ़ंत कहानी पुलिस को बता रहे हैं। इस पर रितेश के पिता ने कहा कि जब से उनका बेटा लापता हुआ था, वह लगातार थाने के चक्कर काट रहा है और बेटे को तलाश करने की गुहार लगा रहा है। अब मेरे लापता बेटे पर ही हत्या का आरोप लगाना ठीक नहीं है। पति पर पुलिस को क्यों हुआ शक? नेपाल से आई इस खबर ने अब मामले में एक नया मोड़ ला दिया था। सुगौली थाना पुलिस अब रितेश की तलाश में जुट गई। वहीं पुलिस को एक बात खटक रही थी कि जिस अखिलेश भगत की पत्नी अस्मिता उर्फ संजू अपने प्रेमी के साथ नेपाल चली गई, वह अब तक हाथ पर हाथ रखे क्यों बैठा है।
उसने पत्नी की गुमशुदगी अब तक दर्ज क्यों नहीं कराई, न संपर्क किया। तब पुलिस का माथा ठनका। पुलिस अखिलेश भगत की तलाश में जुट गई, लेकिन वह अपने घर सुगांव नहीं मिला। तभी 31 दिसंबर 2023 को मुखबिर ने अखिलेश भगत के गांव कोवई में होने की सूचना पुलिस को दी। सुगौली थाना पुलिस 2 जनवरी 2024 को मृतका अस्मिता उर्फ संजू देवी के पति अखिलेश भगत को तलाशती हुई कोवई गांव पहुंची, जहां से उसे गिरफ्तार कर लिया। अखिलेश को थाने लाकर उससे पूछताछ की गई। अखिलेश ने पुलिस को बताया कि उसकी पत्नी अस्मिता दो युवकों को दिल दे बैठी थी। उसे इस बात का पता नहीं था। जानकारी होने पर जब उसने पत्नी पर दोनों प्रेमियों से मिलने पर पाबंदी लगा दी तो वह दोनों उसकी पत्नी को लेकर फरार हो गए। अब पुलिस से ही उसे जानकारी मिली है कि नेपाल में उसकी पत्नी और एक प्रेमी ऋषभ की हत्या हो गई है, जबकि दूसरा प्रेमी अभी फरार चल रहा है। संजू देवी का पति अखिलेश भगत थाने की पुलिस को काफी देर तक यही कहानी सुनाकर गुमराह करता रहा, लेकिन वह पुलिस की इस बात का कोई संतोषजनक जवाब नहीं दे पाया कि अपनी पत्नी की गुमशुदगी उसने अब तक दर्ज क्यों नहीं कराई है, वह अब तक हाथ पर हाथ रखे क्यों बैठा है। पुलिस समझ गई कि सीधी अंगुलियों से घी निकलने वाला नहीं है। तब पुलिस ने अखिलेश भगत से सख्ती से पूछताछ की, जिसका जल्दी ही परिणाम सामने आ गया। अखिलेश भगत वास्तव में बगुला भगत निकला। पुलिस की सख्ती के आगे वह रट्टू तोते की तरह बोलने लगा। सुगौली पुलिस हवा में चलाती रही हाथ पांव। ईएसपी सदर राज ने प्रेसवार्ता आयोजित कर ट्रिपल मर्डर का पर्दाफाश करते हुए बताया कि एक आरोपी अखिलेश भगत को गिरफ्तार किया गया है। इस हत्याकांड में प्रेम प्रसंग कारण बनकर सामने आया है। पहले महिला और उसके प्रेमी ऋषभ की हत्या की गुत्थी सुलझाई जा रही थी, तभी महिला के एक और प्रेमी रितेश शाह की हत्या का मामला सामने आया। रितेश के पिता ने अपहरण का आरोप रितेश के बचपन के दोस्त ऋषभ और प्रेमिका अस्मिता उर्फ संजू देवी पर लगाया था। इसके बाद पुलिस ने जांच शुरू की, लेकिन ऋषभ और अस्मिता दोनों का पता नहीं चल सका था। जिले में पूरी खोजबीन के बावजूद पुलिस के हाथ खाली थे। 25 दिन से ज्यादा बीत जाने के बाद ऋषभ और अस्मिता तक नहीं पहुंचा जा रहा था, लेकिन नेपाल पुलिस द्वारा दी गई खबर से मामले में नया मोड़ आ गया। अखिलेश से पूछताछ के बाद इस ट्रिपल मर्डर की चौंकाने वाली कहानी सामने आई। अखिलेश भगत इलेक्ट्रिक वायरिंग का काम करता था। वर्ष 2013 में उसकी शादी अस्मिता के साथ हुई थी। दोनों का जीवन मजे से कट रहा था। शादी के बाद उनके दो बेटे पैदा हुए। आज से लगभग पांच साल पहले वह पत्नी के साथ अपने मामा के घर फुलवरिया गांव में एक शादी समारोह में गया था। ऋषभ और रितेश आपस में दोस्त थे। वह भी उस शादी समारोह में मौजूद थे।
समारोह में बच्चा छोटा होने और भीड़ के कारण अस्मिता को खाना लाने में परेशानी हो रही थी। उसने पास में खड़े एक युवक ऋषभ से मदद मांगी। इस पर ऋषभ उसके लिए प्लेट में खाना लेकर आ गया। शादी में उस युवक का दोस्त रितेश शाह ये सब देख रहा था। उसने ऋषभ से कहा कि वह भी उस महिला से दोस्ती करेगा। ऋषभ ने कहा कि जैसा तू सोच रहा है वैसा कुछ नहीं है, मैंने तो खाना लाने में उसकी केवल मदद की है। लेकिन रितेश ने एक न सुनी और वह भी महिला को खाने का सामान लाकर देने लगा। इस तरह दोनों दोस्तों की पहचान अस्मिता से हो गई। रितेश और ऋषभ ने अस्मिता से मिलने के लिए अब उसके पति अखिलेश भगत से दोस्ती कर ली। उम्र में अंतर होने के बावजूद दोस्ती हो गई। अब दोनों युवकों का अखिलेश के घर आना जाना शुरू हो गया। धीरे धीरे अस्मिता से दोस्ती प्यार में बदल गई और फिर दोनों दोस्तों के साथ अस्मिता के जिस्मानी संबंध बन गए। अस्मिता ने दोनों दोस्तों को क्यों सौंपी अस्मत? अब जब भी रितेश और ऋषभ को मौका मिलता, अस्मिता के पास आते और अपनी हसरतें पूरी कर चले जाते थे। वे दोनों अस्मिता, उसके बच्चों और पति पर भी खूब खर्चा करते थे, जिससे अखिलेश को उन पर शक न हो। अखिलेश की पीठ पीछे उसकी पत्नी क्या गुल खिला रही है, इसकी अखिलेश को भनक तक नहीं लगी। धीरे धीरे अस्मिता का झुकाव प्रेमी ऋषभ की ओर अधिक हो गया। अंतरंग क्षणों में अस्मिता और ऋषभ को रितेश अब राह का रोड़ा नजर आने लगा। एक दिन ऋषभ ने अखिलेश भगत से शिकायत कर दी कि उसकी पत्नी के साथ रितेश शाह गलत काम करता है और उसे परेशान करता है। इस पर अखिलेश ने पत्नी से इस बारे में पूछताछ की। अस्मिता ने बताया, रितेश से उसके अवैध संबंध नहीं है, लेकिन वह उसे परेशान करता है। कई बार मना किया, लेकिन वह मानता नहीं है। इसके बाद अखिलेश भगत, ऋषभ और उसकी पत्नी अस्मिता उर्फ संजू देवी ने मिलकर रितेश को ठिकाने लगाने की योजना बनाई। इस योजना में अखिलेश ने अपने एक दोस्त विनय को भी शामिल कर लिया। योजना के मुताबिक 23 अक्टूबर 2023 को अस्मिता ने रितेश शाह को छपवा में आयोजित नवमी मेले को देखने के लिए बुलाया। रितेश अस्मिता के बुलावे पर मेला देखने पहुंच गया। इसी दौरान एक सुनसान जगह पर ले जाकर रितेश के गले में गमछा डालकर उसकी गला घोंटकर सभी ने मिलकर हत्या कर दी। फिर लाश को एक वाहन से विनय अपने थाना केसरिया के गांव गोपालपुर ले गया, जहां एक खेत में गड्ढा खोदकर रितेश शाह को दफन कर दिया गया। इसके बाद हत्यारे अपने अपने घरों को चले गए। जब मेले से रितेश घर लौटकर नहीं आया तो उसके घर वालों को चिंता हुई। उन्होंने काफी खोजबीन की।
नवमी मेले में ऋषभ और उसकी प्रेमिका अस्मिता को रितेश के साथ गांव वालों ने देखा था। इस दौरान उन्हें पता चला कि दूसरे प्रेमी ऋषभ और अस्मिता इस समय छतौनी में हैं। परिजनों के साथ ग्रामीणों ने दोनों को पकड़कर छतौनी पुलिस के हवाले कर दिया। जब छतौनी पुलिस ने सुगौली थाने में संपर्क किया तो वहां की पुलिस ने महिला और उसके प्रेमी ऋषभ के खिलाफ प्राथमिकी और अन्य आरोपों से इनकार कर दिया। इसके बाद छतौनी पुलिस ने दोनों को उनके घर वालों को सौंप दिया। इस घटना के बाद 30 अक्टूबर 2023 को लापता प्रेमी रितेश शाह के पिता ने थाना सुगौली में गांव के ही ऋषभ और उसकी प्रेमिका अस्मिता के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराते हुए रितेश का अपहरण कर उसकी हत्या कर देने की आशंका जताई। पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली। रिपोर्ट दर्ज होने के बाद ऋषभ और अस्मिता नेपाल चले गए और वहां चितवन में जाकर रहने लगे। इस जानकारी के बाद पुलिस ने अखिलेश भगत को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस को अब रितेश की लाश को बरामद करना था। वह आरोपी अखिलेश भगत को लेकर बताए गए स्थान गांव गोपालपुर पहुंची, जहां मजिस्ट्रेट के समक्ष आरोपी अखिलेश भगत की निशानदेही पर खेत में खुदाई कराई गई। खुदाई के दौरान गड्ढे से बाल, अंगूठा, नाखून आदि मिले, लेकिन पूरी बॉडी नहीं मिली। पुलिस ने बरामद अवशेषों को सील करने के बाद उन्हें फोरेंसिक एफएसएल जांच के लिए भेज दिया। पुलिस को जांच के दौरान पता चला कि रितेश की लाश को ठिकाने लगाने में कुछ अन्य लोग भी शामिल थे। पुलिस अपने मुखबिरों से उनकी पहचान कराने के बाद उनकी गिरफ्तारी में जुट गई ताकि रितेश के शेष अवशेषों को बरामद किया जा सके। उधर रितेश की हत्या के बाद ऋषभ और उसकी प्रेमिका अस्मिता उर्फ संजू देवी अखिलेश भगत को बिना बताए नेपाल भाग गए। प्रेमी प्रेमिका ने अपने रास्ते के रोड़े को हटा दिया था। दोनों अब अपनी जिंदगी आराम से बिताना चाहते थे। नेपाल में दोनों किराए पर कमरा लेकर चितवन में रहने लगे। इधर पत्नी अस्मिता और ऋषभ के अचानक गायब हो जाने पर अखिलेश परेशान हो गया। पूर्वी चंपारण से नेपाल अधिक दूरी पर नहीं है, डेढ़ घंटे का रास्ता है। उसे शक हुआ कि जरूर दोनों नेपाल भाग गए हैं। इसी बीच उसे कुछ लोगों से पता चला कि ऋषभ और अस्मिता को नेपाल में देखा गया है। अखिलेश भगत दोनों को तलाशता हुआ एक दिन नेपाल जा पहुंचा। वहां उसे पता चला कि दोनों चितवन में किराए पर कमरा लेकर रहते हैं। जब अखिलेश भगत उनके कमरे पर पहुंचा तो दोनों को आपत्तिजनक हालत में देखकर उसका खून खौल गया, लेकिन उसने अपने गुस्से को जाहिर नहीं होने दिया।
अखिलेश भगत भी दोनों के साथ वहां रहने लगा। वह जानता था कि उसके साथ पत्नी अस्मिता और उसके प्रेमी ऋषभ ने विश्वासघात किया है। उसे पता चल गया कि रितेश की हत्या भी ऋषभ और अस्मिता की चाल थी। अखिलेश अब पूरी तरह से समझ गया था कि ऋषभ ने अस्मिता पर सिर्फ अपना एकाधिकार जमाने के लिए ही अपने दोस्त रितेश की हत्या की थी। लेकिन अखिलेश भगत ने अपने मन की बात दोनों के सामने जाहिर नहीं होने दी। वह उनके साथ सामान्य तरीके से रहने लगा। अखिलेश ने विदेश जाकर की दोनों की हत्या अखिलेश अब मौके की तलाश में रहने लगा। 18 नवंबर 2023 को जब अखिलेश की पत्नी अस्मिता कपड़े धो रही थी और ऋषभ कमरे में सो रहा था, तभी अखिलेश ने सोते समय ऋषभ को दबोच लिया और उसके गले में गमछा डालकर उसकी हत्या कर दी। कपड़े धो रही अस्मिता ने ऐसा करते हुए उसे देख लिया। उसने चिल्लाने की कोशिश की, लेकिन गुस्से से भरे अखिलेश ने अपनी पत्नी का गला घोंटकर उसे भी मार डाला। दो दो हत्याएं करने के बाद अब उन्हें ठिकाने भी लगाना था। अखिलेश ने अलग अलग बोरियों में दोनों लाशों को बंद करने के बाद एक साइकिल का इंतजाम किया। फिर एक एक बोरी को ले जाकर चितवन के जंगल में फेंक आया। इसके बाद वह नेपाल से भागकर अपने गांव आ गया। एक युवक की हत्या भारत में, जबकि एक युवक व एक महिला की हत्या नेपाल में कर दी जाती है। इस ट्रिपल मर्डर की गुत्थी को नेपाल पुलिस की मदद से एएसपी राज के नेतृत्व में सुगौली थाने के SHO Amit Kumar Singh, SI Abhinav Raj of technical team ने सुलझा लिया। इनको पुरस्कृत किए जाने के लिए मोतिहारी के एएसपी कांतेश कुमार मिश्रा से सिफारिश की गई है। पुलिस ने अखिलेश भगत को गिरफ्तार कर न्यायालय के समक्ष पेश किया, जहां से उसे तीन तीन हत्याओं यानी पत्नी अस्मिता उर्फ संजू देवी तथा उसके दो प्रेमियों रितेश और ऋषभ की हत्या को अंजाम देने के आरोप में जेल भेज दिया गया। समाज अनैतिक रिश्ते की इजाजत नहीं देता है। यह बात देखने और सुनने में रील लाइफ जैसी है, लेकिन है रियल स्टोरी। पति के रहते हुए दो दो प्रेमियों के मोहपाश में जकड़ी अस्मिता ने इस बात को यदि समय रहते समझ लिया होता तो उसे जान से हाथ नहीं धोना पड़ता। 25 दिनों में बिना आगा पीछा सोचे अखिलेश भगत ने तीन मर्डर कर दिए, जिसकी वजह से उसे जेल की सलाखों के पीछे जाना पड़ा। अब उसके दो बच्चों की परवरिश कौन करेगा? इस वीडियो को उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाने नहीं है। उत्तर प्रदेश के जिला कानपुर से कोई 40-45 किलोमीटर दूर बसा है बीरबल अकबरपुर गांव। इसी गांव में शिव बालक निषाद अपनी पत्नी ममता और दो बेटियों व एक बेटे के साथ रहता था। बात 25 जनवरी 2019 की है। शिव बालक शाम को घर लौटा तो उसका 10 वर्षीय बेटा विवेक घर में नहीं दिखा। पूछने पर बड़ी बेटी ने बताया कि विवेक दोपहर 12 बजे स्कूल से लौटकर खाना खाने के बाद घर से यह कहकर निकला था कि खेलने जा रहा है। तब से वह घर नहीं लौटा।
बेटी की बात सुनकर शिवबालक का माथा ठनका। उसकी समझ में नहीं आया कि आखिर बेटा कहाँ चला गया जो अभी तक नहीं आया। पत्नी घर में नहीं थी। वह अपने मायके फफुआपुर गई हुई थी, इसलिए वह बेटे को ढूँढने के लिए निकल पड़ा। उसने पड़ोस के बच्चों से पूछा तो उन्होंने बताया कि दोपहर के समय तो विवेक उनके साथ खेल रहा था। उसके बाद कहाँ गया उन्हें पता नहीं। शिव बालक के पड़ोस में हरिकिशन का घर था। शिव बालक ने उसके मंझले बेटे अनिल को विवेक के गायब होने की बात बताई तो वह भी परेशान हो उठा। वह गांव के युवकों को लेकर शिवबालक के साथ विवेक को ढूँढने में जुट गया। इन लोगों ने गांव का चप्पा चप्पा छान मारा, लेकिन विवेक का कहीं पता नहीं चला। घुरूपुर, गुरडूनपुरवा टेम्पो स्टैंड, सजेती बस स्टॉप, बाजार आदि जगहों पर भी उसकी खोज की गई, लेकिन उसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली। शिव बालक ने बेटे के गायब होने की जानकारी पत्नी को दे दी थी। ममता को यह खबर मिली तो वह तुरंत गांव लौट आई। उसने भी अपने हिसाब से विवेक को खोजा। आधी रात तक खोजबीन के बावजूद कोई नतीजा नहीं निकला। किसी अनहोनी की आशंका में शिवबालक और ममता ने जैसे तैसे रात बिताई। रात भर उनके मन में तरह तरह के ख्याल आते रहे। सवेरा होते ही पड़ोसी हरिकिशन का बेटा अनिल शिवबालक के पास आया। वह बोला, चाचा, विवेक को हम लोगों ने बहुत खोज लिया। अब हमें पुलिस का सहारा लेना चाहिए। चलो थाने में रिपोर्ट दर्ज करा देते हैं। उसकी बात शिवबालक को भी ठीक लगी। तब दोनों थाना सजेती जा पहुंचे। सुबह का समय था, इसलिए एसओ अमरेंद्र बहादुर सिंह थाने में ही मौजूद थे। शिवबालक ने उन्हें अपने बेटे के गायब होने की बात बताई। थाना प्रभारी ने विवेक की गुमशुदगी दर्ज कराकर जरूरी कार्रवाई शुरू कर दी। अमरेंद्र बहादुर भी कई सिपाहियों के साथ गांव के नजदीक के खेतों में बच्चे को ढूंढने लगे। पुलिस के साथ गांव वाले भी थे, वह भी पुलिस की मदद कर रहे थे। इस बीच पुलिस ने गौर किया कि विवेक की खोज में अनिल निषाद कुछ ज्यादा ही सक्रियता दिखा रहा है। सर्च अभियान के दौरान ही अनिल ने एसओ से कहा, दरोगा जी, चलिए उधर सरसों के खेत में देख लेते हैं। अनिल की यह बात एसओ अमरेंद्र बहादुर सिंह की समझ में नहीं आई कि यह सरसों के खेत की ओर चलने को क्यों कह रहा है। फिर भी वह बिना कुछ कहे अनिल के पीछे पीछे सरसों के खेत की ओर चल पड़े। खेत के अंदर जाकर उसने सरसों के कुछ पौधों को हाथ से इधर उधर किया, फिर चीख कर बोला, सर, विवेक की लाश यहां पड़ी है। उसकी बात सुनते ही एसओ तुरंत उसके पास पहुंच गए। सचमुच सरसों की फसल के बीच विवेक की लाश पड़ी थी। लाश को घास फूस से ढका गया था, लेकिन हवा के झोंकों से घास फूस बिखर गया था, जिससे लाश साफ दिखाई दे रही थी। बेटे की लाश देखकर शिवबालक दहाड़े मारकर रोने लगा। इसके बाद तो गांव में जिसने भी सुना वही लाश देखने भाग खड़ा हुआ।
सूचना मिलने पर मृतक विवेक की मां ममता भी रोती बिलखती वहां पहुंच गई और शव से लिपट कर रोने लगी। इधर थाना प्रभारी अमरेंद्र बहादुर ने बच्चे की लाश बरामद करने की सूचना पुलिस अधिकारियों को दे दी। नतीजतन कुछ देर बाद एएसपी ग्रामीण प्रद्युम्न सिंह और सीओ घाटमपुर शैलेंद्र सिंह घटनास्थल पर पहुंच गए। उन्होंने लाश का निरीक्षण किया। उन्हें उसके शरीर पर कोई घाव दिखाई नहीं दिया। गले के निशान से ही अंदाजा लग गया कि उसकी हत्या गला घोंट कर की गई होगी। उसके मुंह और नाक में मिट्टी भी भरी हुई थी। हत्या के समय हत्यारे ने यह शायद इसलिए किया होगा ताकि मृतक की आवाज न निकल सके। सीओ शैलेंद्र सिंह ने विवेक के पिता शिवबालक से पूछा कि उन्हें बेटे की हत्या का किसी पर शक तो नहीं है। साहब, बीते साल जून महीने में गांव के इंद्रपाल निषाद के बेटे सर्वेश ने मेरी बेटी नीलम, परिवर्तित नाम, को अपनी हवस का शिकार बनाने की कोशिश की थी। इसकी रिपोर्ट दर्ज कराई गई तो पुलिस ने उसे पकड़कर जेल भेज दिया था। दो महीने पहले ही वह जेल से छूट कर आया है। हो सकता है मेरे बेटे की हत्या में उसका हाथ हो, शिव बालक ने बताया। उसी समय थाना प्रभारी अमरेंद्र बहादुर सिंह की निगाह अनिल निषाद पर पड़ी। वह कुछ दूरी पर एक बच्चे से बात कर रहा था और उसे अंगुली दिखाकर धमका रहा था। थाना प्रभारी की निगाह में अनिल पहले ही शक के घेरे में था। अब उनका शक और गहरा गया। जिस बच्चे को वह धमका रहा था, उन्होंने उस बच्चे को अपने पास बुलाकर पूछा, बेटा, तुम्हारा नाम क्या है? किस गांव में रहते हो? मेरा नाम सुमित है, मैं इसी गांव में रहता हूं, बच्चे ने बताया। तुम विवेक को जानते थे? उन्होंने पूछा। हां साहब, वह मेरा पक्का दोस्त था। वह कक्षा तीन में और मैं कक्षा चार में पढ़ता हूं। विवेक को कल किसी के साथ जाते देखा था? थाना प्रभारी ने पूछा। हां साहब, अनिल उसे खेतों की ओर ले गया था। अनिल ने मुझे बीस रुपए देकर विवेक को बुलवाया था। तब मैं विवेक को बुला लाया था। इसके बाद अनिल उसे खेतों की तरफ लेकर चला गया था। अनिल अभी मुझे इसी बात की धमकी दे रहा था कि यह बात किसी को ना बताना, सुमित ने बताया। सुमित ने जो बातें पुलिस को बताईं, उससे अनिल पूरी तरह से शक के घेरे में आ गया। उधर शिवबालक के बयानों से सर्वेश पर भी शक था। गांव वालों से भी पुलिस को पता चला कि सर्वेश और अनिल गहरे दोस्त हैं। थाना प्रभारी ने यह जानकारी एएसपी ग्रामीण प्रद्युम्न सिंह को दे दी तो तो उन्होंने उन दोनों लड़कों से पूछताछ करने के निर्देश दिए। इसके बाद थाना प्रभारी ने घटनास्थल की जरूरी कार्रवाई करके विवेक का शव पोस्टमार्टम के लिए लाला लाजपत राय चिकित्सालय कानपुर भिजवा दिया। फिर उन्होंने सर्वेश निषाद और अनिल को उनके घरों से हिरासत में ले लिया और थाने ले आए। पुलिस ने सबसे पहले सर्वेश निषाद को अनिल से अलग ले जाकर विवेक की हत्या के संबंध में सख्ती से पूछताछ की तो उसने विवेक की हत्या का जुर्म कबूल कर लिया।
सर्वेश ने बताया कि उसने अपने दोस्त अनिल की मदद से विवेक की हत्या की थी। सर्वेश निषाद ने हत्या का जुर्म कबूला तो अनिल को भी टूटते देर नहीं लगी। दोनों से पूछताछ के बाद विवेक की हत्या की जो कहानी सामने आई, इस प्रकार निकली। उत्तर प्रदेश के कानपुर नगर से सैंतालीस किलोमीटर दूर एक बड़ी आबादी वाला गांव बीरबल अकबरपुर बसा हुआ है। यह एक ऐतिहासिक गांव है। मुगल बादशाह अकबर का यहाँ किला है, जो समय के थपेड़ों के साथ अब खंडहर में तब्दील हो गया है। यमुना किनारे बसे इस गांव की आबादी लगभग दस हजार है। बताया जाता है कि मुगल बादशाह अकबर जब आगरा से अकबरपुर आते थे तो इसी किले में दरबार लगाते थे। इसी किले में अकबर की मुलाकात बीरबल से हुई थी। बीरबल की बुद्धिमत्ता से प्रभावित होकर बादशाह अकबर ने उन्हें अपने दरबार में रख लिया। अपनी बुद्धिमत्ता के चलते बीरबल दरबार में चर्चित हुए तो इस अकबरपुर गांव का नाम बीरबल अकबरपुर पड़ गया। समय बीतते सरकारी रिकॉर्ड में भी गांव का नाम बीरबल अकबरपुर दर्ज हो गया। हाजिर जवाबी और बुद्धिमत्ता का लोहा मनवाने वाले बीरबल का जन्म अकबरपुर गांव से एक किलोमीटर दूर तिलौची में हुआ था। बीरबल के बाल्यावस्था के समय ही उनके पिता की मृत्यु हो गई थी। निर्धन परिवार में जन्मे बीरबल का पालन पोषण उनकी मां ने बड़ी कठिन परिस्थितियों में किया था। खेतों पर मजदूरी करने के दौरान मां बीरबल को बांस की टोकरी में लिटाकर लाती थीं और खेत के एक कोने में टोकरी को रख देती थीं। कहा जाता है कि एक रोज एक साधु खेत से होकर गुजर रहा था, तभी उसकी नजर बीरबल पर पड़ी। उस साधु ने बीरबल की हस्तरेखा तथा मस्तक की लकीरों को गौर से देखा, फिर बोला, माई, तुम्हारा यह लाल बड़ा बुद्धिमान होगा। यह अपनी बुद्धिमत्ता का लोहा बड़े बड़ों से मनवाएगा और पूरे देश में चर्चित होगा। यह राज दरबारी होगा। उस साधु की बात सुनकर बीरबल की मां उसके चरणों में झुक गईं और बोलीं, बाबा, मैं मजदूरी करती हूं, बेहद गरीब हूं, तुम्हें दक्षिणा भी नहीं दे सकती और न ही भोजन करा सकती हूं, मुझे क्षमा करना। कहते हुए वह रोने लगी। साधु बोला, रो मत माई, मैं तुमसे कुछ मांगने नहीं आया हूं। मैं तो इधर से जा रहा था तो मेरी नजर पड़ गई। इसके बाद वह साधु बीरबल को आशीर्वाद देकर चला गया। समय बीतते इस साधु की भविष्यवाणी सच निकली। बीरबल अकबर के राजदरबारी बने और अपनी हाजिर जवाबी के लिए चर्चित हुए। इसी बीरबल अकबरपुर गांव में शिवबालक निषाद अपने परिवार के साथ रहता था। उसके परिवार में पत्नी ममता के अलावा दो बेटियां और एक बेटा विवेक था। शिवबालक ड्राइवर था, वह लोडर चलाता था। इसके अलावा उसके पास तीन बीघा खेती की जमीन भी थी, लेकिन वह जमीन ऊसर बंजर थी। उसमें ज्वार बाजरा के अलावा कोई दूसरी फसल नहीं होती थी। अतिरिक्त आमदनी के लिए शिवबालक ने दूध का व्यवसाय शुरू कर दिया था। वह सुबह उठकर गांव से दूध इकट्ठा करता, फिर दूध को घाटमपुर कस्बा ले जाकर बेचता था।
वक्त यूं ही गुजरता गया। वक्त के साथ शिव बालक के बच्चे भी साल दर साल बड़े होते गए। बड़ी बेटी नीलम चौदह साल की उम्र पार कर चुकी थी। तीनों बच्चे गांव के एसएस शिक्षा सदन स्कूल में पढ़ते थे। नीलम नौवीं कक्षा में पढ़ रही थी। शारदा के घर से कुछ दूरी पर सर्वेश निषाद रहता था। वह एक अच्छे परिवार का था। सर्वेश अपने पिता की तीन संतानों में मंझला था। वह थोक में सब्जी बेचने का काम करता था। गांव के किसानों से सस्ते दाम पर सब्जियां खरीदकर उन्हें कानपुर की नौबस्ता थोक सब्जी मंडी में अच्छे दामों पर बेचा करता था। चूंकि सर्वेश अच्छा कमाता था, सो खूब ठाट बाट से रहता था। गले में सोने की चेन, अंगुलियों में अंगूठियां और कलाई में महंगी घड़ी उसकी पहचान थी। उसके पास महंगा मोबाइल रहता था। सर्वेश जिस तरह से अच्छी कमाई करता था, उसी तरह शराब और अय्याशी में वह अपनी कमाई लुटाता था। उसके पिता इंद्रपाल उसकी इस फिजूल खर्ची से परेशान थे। उन्होंने उसे बहुत समझाया और डांटा फटकारा भी, लेकिन सर्वेश का रवैया नहीं बदला। एक रोज नीलम स्कूल जा रही थी, तभी सर्वेश की नजर उस पर पड़ी। खूबसूरत नीलम को देखकर सर्वेश का मन मचल उठा। वह उसे फांसने का ताना बाना बुनने लगा। मौका मिलने पर वह उससे बात करने का प्रयास करता, लेकिन नीलम उसे झिड़क देती थी। तब सर्वेश खिसिया जाता। आखिर जब उसके सब्र का बांध टूट गया तो उसने एक रोज मौका मिलने पर नीलम का हाथ पकड़ लिया और बोला, नीलम, मैं तुम्हें चाहता हूं। तुम्हारी खूबसूरती ने मेरा चैन छीन लिया है। तुम्हारे बिना मैं अधूरा हूं। नीलम अपना हाथ छुड़ाते हुए गुस्से से बोली, सर्वेश, तुम ये कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो? मैं तुम्हारी जाति बिरादरी की हूं और इस नाते तुम मेरे भाई लगते हो। भाई को बहन से इस तरह की बातें करते शर्म आनी चाहिए। प्यार अंधा होता है नीलम, प्यार जाति बिरादरी नहीं देखता। वह बोला, होगा, लेकिन मैं अंधी नहीं हूं। मैं ऐसा नहीं कर सकती, नफरत करती हूं। और हां, आइंदा कभी मेरा रास्ता रोकने या हाथ पकड़ने की कोशिश मत करना, वरना मुझसे बुरा कोई ना होगा, समझे? नीलम ने धमकाया। सर्वेश समझ गया कि नीलम अब ऐसे नहीं मानेगी। उसे अपनी खूबसूरती और जवानी का इतना घमंड है तो वह उसके घमंड को हर हाल में तोड़ कर रहेगा। सर्वेश का एक दोस्त था अनिल निषाद। दोनों ही हमउम्र थे, सो उनमें खूब पटती थी। एक रोज दोनों शराब पी रहे थे। उसी दौरान सर्वेश बोला, यार अनिल, मैं नीलम से प्यार करता हूं, लेकिन वह हाथ नहीं रखने दे रही। देख सर्वेश, मैं एक बात बताता हूं कि नीलम ऐसी वैसी लड़की नहीं है, उसका पीछा छोड़ दे, कहीं ऐसा ना हो कि उसका पंगा तुझे भारी पड़ जाए। अनिल ने सर्वेश को समझाया, अरे छोड़ इन बातों को, मैं भी जिद्दी हूं। मैं आज चैलेंज करता हूं कि नीलम अगर राजी से नहीं मानी तो मुझे दूसरा रास्ता अपनाना पड़ेगा।
सर्वेश ने कहा। सर्वेश ने नीलम के ऊपर लाख डोरे डालने की कोशिश की, लेकिन हर बार उसे बेइज्जती का सामना करना पड़ा। बात 13 जून 2018 की है। उस रोज शाम पांच बजे नीलम दिशा मैदान जाने को घर से निकली। तभी सर्वेश ने उसका पीछा किया। नीलम जैसे ही झाड़ियों की तरफ पहुंची, तभी सर्वेश ने उसे दबोच लिया और उसे जमीन पर पटक कर उसके साथ जबरदस्ती करने लगा। नीलम उसकी पकड़ से छूटने का प्रयास करने लगी, लेकिन सर्वेश पर जुनून सवार था। तब नीलम ने हिम्मत जुटाई और सर्वेश के हाथ पर दांत से काट लिया। सर्वेश की पकड़ ढीली हुई तो वह चिल्लाती हुई सिर पर पैर रखकर गांव की ओर भागी। अपने घर पहुंचते ही नीलम मूर्छित होकर देहरी पर गिर पड़ी। ममता ने नीलम को अस्त व्यस्त कपड़ों में देखा तो समझ गई कि उसके साथ क्या हुआ है। मां ने नीलम के चेहरे पर पानी के छींटे मारे तो कुछ देर बाद उसने आंखें खोल दीं। उसके बाद उसने मां को सर्वेश की करतूत बताई। यह सुनकर ममता गुस्से से भर उठी। वह शिकायत लेकर सर्वेश के पिता इंद्रपाल के पास पहुंची तो उसने बेटे को डांटने समझाने के बजाय उसका पक्ष लिया और उलटे उसकी बेटी नीलम के चरित्र पर ही अंगुली उठाने लगा। ममता ने यह बात अपने पति को बताई। इसके बाद दोनों पति पत्नी थाना सजेती पहुंच गए। उन्होंने सर्वेश के खिलाफ दुष्कर्म की कोशिश करने का मुकदमा दर्ज करा दिया। रिपोर्ट दर्ज होते ही पुलिस सक्रिय हुई और आनन फानन में सर्वेश को गिरफ्तार कर कानपुर जेल भेज दिया। सर्वेश चार महीने जेल में रहा। 20 अक्टूबर 2018 को उसकी जमानत हुई। जेल से बाहर आने के बाद सर्वेश के दिल में ममता और उसकी बेटी नीलम के प्रति बदले की आग भभक रही थी, क्योंकि उनकी वजह से वह जेल जो गया था। बदला कैसे लिया जाए, इस विषय पर उसने अपने दोस्त अनिल से विचार विमर्श किया तो तय हुआ कि ममता के कलेजे के टुकड़े विवेक को मार दिया जाए। विवेक शिव बालक का एकलौता बेटा था। इसके बाद दोनों ने योजना बनाई और समय का इंतजार करने लगे। 25 जनवरी 2019 को अपराह्न दो बजे शिव बालक का 10 वर्षीय बेटा विवेक अपने साथियों के साथ गली में खेल रहा था। तभी सर्वेश की नजर उस पर पड़ी। अनिल भी उसके साथ था। सर्वेश ने अनिल के कान में कुछ कानाफूसी की, फिर गांव के बाहर चला गया। इधर अनिल ने विवेक के साथ खेल रहे सुमित को अपने पास बुलाया और उसे बीस रुपए का नोट देकर कहा, सुमित, तुम विवेक को लेकर गांव के बाहर ले आओ, वहां तुम दोनों को बिस्कुट टॉफी खिलाएंगे। सुमित लालच में आ गया। वह विवेक को लेकर गांव के बाहर पहुंच गया। अनिल वहां विवेक के आने का ही इंतजार कर रहा था। अनिल ने सुमित को वहीं से वापस कर दिया। वह विवेक को बहलाकर सरसों के खेत पर ले गया। वहां सर्वेश पहले से मौजूद था। नफरत से भरे सर्वेश ने विवेक का हाथ पकड़ा और उसे घसीटते हुए खेत के अंदर ले गया और विवेक को जमीन पर पटक कर बोला, तेरी बहन ने मुझे जेल भिजवाया था, उसका बदला आज तुझे जान से मार कर लूंगा।
अनिल, जो अब तक खेत के बाहर रखवाली कर रहा था, वह भी खेत के अंदर पहुंच गया। इसके बाद दोनों मिलकर विवेक का गला दबाने लगे। विवेक चीखने लगा तो दोनों ने गला दबाकर विवेक को मार डाला और फिर लाश को घास फूस से ढककर वापस घर आ गए। इधर शाम पांच बजे शिव बालक घर आया तो उसे विवेक दिखाई नहीं दिया। विवेक के बारे में उसने शारदा से पूछा तो उसने गली में खेलने की बात बताई, लेकिन शिव बालक का माथा ठनका। वह उसकी खोज में जुट गया, लेकिन विवेक नहीं मिला। दूसरे दिन उसकी लाश सरसों के खेत में पुलिस की मौजूदगी में मिली। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जांच शुरू की तो बदला लेने के लिए मासूम की हत्या का पर्दाफाश हुआ। 27 जनवरी 2019 को थाना सजेती पुलिस ने अभियुक्त सर्वेश निषाद व अनिल को कानपुर कोर्ट में रिमांड मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया, जहां से दोनों को जेल भेज दिया। कथा संकलन तक उनकी जमानत नहीं हुई थी। इस वीडियो का उद्देश्य किसी का दिल दुखाना नहीं है। अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो से आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। crime से बचे अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।